आप लोगों ने एक संगठन के बारे में सुना होगा जिसका नाम है sipri, स्टॉकहोम इंटरनेशनल पीस रिसर्च इंस्टीट्यूट। इसके द्वारा एक रिपोर्ट जारी की गई है जिसका नाम है ट्रेंड्स इन इंटरनेशनल आर्म्स ट्रांसफर report 2022। और इसमें क्या कहा गया है? इसमें कहा गया है कि 2018 से लेकर 2022 के बीच भारत विश्व का सबसे बड़ा हथियार आयातक बना है। आयातक मतलब हम लोगों ने खरीदे हैं, निर्यात का मतलब होता है हम लोग कुछ बेच रहे हैं। तो 2018 से लेकर 2022 के बीच सबसे ज्यादा हम लोगों ने, भारत ने हथियार खरीदे हैं। और उसके बाद आप देखेंगे सऊदी अरब का नंबर आता है, यूक्रेन का नंबर आता है, लेकिन टॉप पर भारत बना हुआ है। और इस तरह की जो रिपोर्टें आती हैं, जो संस्थाएं होती हैं, उनसे आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस हर साल पूछे जाते हैं। और इसीलिए मैं कहता हूं कि आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देख लिया करिएगा, पढ़ लिया करिएगा, उस रिपोर्ट को समझ लिया करिएगा। और आप देखेंगे कि बहुत सारे लोग होंगे जो इस पर खुशियां भी मनाएंगे, लेकिन मुझे देखिए, मेरा ऐसा मानना है कि जिस दिन हम लोग अपने देश में आत्मनिर्भर हो जाएंगे हथियार बनाने में, हम लोग बड़े-बड़े टैंक बना रहे होंगे, बड़े-बड़े हथियार बना रहे होंगे, दूसरे देशों को बेच रहे होंगे, उस समय हमारे लिए खुशी की बात होगी। आयात करना, अब देखिए सबसे ज़्यादा इस पर पैसा भी जाता होगा, ये भी क्लियर है। तो देखिए ये हमारी प्यारी पृथ्वी है और इसमें आप देखेंगे ये हमारा प्यारा भारत है एशिया में, तो इसी की बात हो रही है। और पड़ोसी देखें तो श्रीलंका हो गया, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चाइना, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार। और फिर आप जानते हैं कि पाकिस्तान और चाइना जैसे हमारे साथी हों, हमारे पड़ोसी हों, तो आप देखते हैं कि हमें सुरक्षा पर अपना ध्यान देना स्वाभाविक सी बात रहती है। तो चलिए इस रिपोर्ट के बारे में, इस संस्था के बारे में हम लोग एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं, क्योंकि इससे क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में आएंगे। वैश्विक हथियार हस्तांतरण की बात करें तो वैश्विक यानी कि विश्व स्तर पर, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अंतर्राष्ट्रीय हथियारों के हस्तांतरण में 5.1% की कमी आई है ओवरऑल। ठीक है, यूक्रेन में युद्ध की पृष्ठभूमि में वर्ष 2013 से 17 और 2018 से 22 के बीच यूरोपीय देशों द्वारा प्रमुख हथियारों के आयात में 47% की वृद्धि हुई है। क्योंकि आप सभी जानते हैं कि यूक्रेन और रूस के बीच युद्ध चल रहा है, तो आप देखते हैं कि यूक्रेन तो खरीदा खरीदेगा ही, हथियार खरीदेगा, उसे जरूरत है अपनी सुरक्षा के लिए।
और वैश्विक हथियारों के निर्यात में अमेरिकी हिस्सेदारी 33 परसेंट से बढ़कर 40 परसेंट हो गई है। निर्यात में, यानी कि वो दूसरे देशों को बेच रहा है, समझ रहे हैं आप लोग। और अमेरिका को तो फायदा हो रहा है, यूक्रेन के बीच और रूस के बीच युद्ध हो रहा है तो उसके तो हथियार बिक रहे हैं, आप देख रहे हैं। और जबकि रूस की हिस्सेदारी में 22 परसेंट से गिरकर 16 परसेंट हो गई है, यानी कि रूस को झटका लगा है, अमेरिका को फायदा हुआ है। 2013 से 2017 और 2018 से 22 के बीच पाकिस्तान द्वारा हथियारों के आयात में 14 परसेंट की वृद्धि हुई है और 2018 से 22 में पाकिस्तान के 77 परसेंट हथियारों की आपूर्ति करने वाले चीन के साथ वैश्विक कुल हिस्सा 3.7 परसेंट हिस्सा रहा है। पाकिस्तान सबसे ज्यादा हथियार चाइना से खरीदता है। किससे? चाइना से खरीदता है। और आप देखेंगे कि उसने भी हथियारों खरीदने में वृद्धि की है, ज़्यादा हथियार खरीदे हैं। और ये आप देखेंगे कि पाकिस्तान से हमारे पांच राज्यों की सीमा लगती है, गुजरात हो, राजस्थान हो, पंजाब हो, जम्मू कश्मीर, लद्दाख। और चाइना से देखें तो लद्दाख, हिमाचल प्रदेश और आप देखें उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश, पांच राज्यों से इसकी भी सीमा लगती है। भारत का हथियार हथियार आयात देखें तो आप देखेंगे 2018 से 22 में हथियारों का विश्व में सबसे बड़ा आयातक कौन था? भारत था, जो कुल वैश्विक आयात का 11 परसेंट हिस्सा था। 2013 और दो हज़ार तेरह से 17 और 2018 से 22 के मध्य अपने हथियारों की आयात में 11 परसेंट की गिरावट के बावजूद भारत टॉप पर बना हुआ है। देखिए, भारत टॉप पर बना हुआ है, हम लोगों ने कमी की है। और आप देखेंगे हमारे रक्षा मंत्री हों, प्रधानमंत्री हों, आत्मनिर्भर की बात करते रहते हैं। बहुत सारे हथियार हम लोग अपने यहाँ बनाने भी लगे हैं, फिर भी हम लोग सबसे बड़े आयातक हैं। भारत को हथियार आपूर्तिकर्ता में देखें तो रूस 2013 से 17 और 18 से 22 के मध्य भारत का सबसे बड़ा हथियार आपूर्तिकर्ता था। और यानी कि कहने का मतलब है 2013 से 17 के बीच देख लीजिए या 18 से 22 के बीच देख लीजिए, हम लोगों ने सबसे ज्यादा हथियार रूस से खरीदे हैं। और किंतु भारत में हथियारों के आयात में इसकी हिस्सेदारी चौंसठ परसेंट से गिरकर 45 परसेंट हो गई, जबकि फ्रांस वर्ष 2018 से 22 के मध्य भारत के लिए दूसरे सबसे बड़े हथियार आपूर्तिकर्ता 29 परसेंट के रूप में उभरा है। उसके बाद संयुक्त राज्य अमेरिका 11 परसेंट पर है। कहने का सीधा सा मतलब है कि सबसे ज्यादा हम लोग रूस से खरीदते हैं, उसके बाद फ्रांस से खरीदते हैं, उसके बाद हम लोग अमेरिका से खरीदते हैं। भारत की मुख्य हथियार आपूर्ति आपूर्तिकर्ता के रूप में रूस की स्थिति अन्य आपूर्तिकर्ता देशों से कड़ी प्रतिस्पर्धा के कारण दबाव में है, जबकि भारतीय हथियारों के उत्पादन में वृद्धि हुई है। और 2022 में यूक्रेन पर रूस के आक्रमण से रूस के हथियारों के निर्यात में भी बाधाएं उत्पन्न हो रही हैं, कई देश प्रतिबंध भी लगा रहे हैं। भारत ने इन पांच वर्षों की अवधि के दौरान इजराइल, दक्षिण कोरिया, दक्षिण अफ्रीका से भी हथियार आयात किए हैं, जो वैश्विक स्तर पर आप देखें शीर्ष हथियार आयातकों में से एक है।
और हथियार आयात के चालक कारक देखें तो पाकिस्तान चीन के साथ भारत के जो तनाव है, इसमें आप देखें हथियारों की आयात की उसकी मांग को काफी हद तक प्रभावित भी करता है। अब आप खुद देख लीजिए, और मुझे लगता है इस तरह की बातें होती तो आप अपने आसपास के परिवेश को देख लिया करिएगा। अब आप देखिए आपके पड़ोस में दो दुश्मन रह रहे हैं जो आप देख रहे हैं बड़े हथियार खरीदने में लगे हुए हैं, तो आपकी मजबूरी हो जाएगी कि आपको भी अपनी रक्षा के लिए हथियार रखने होंगे। तो वही भारत के साथ हो रहा है। हथियार आयात में कमी के कारण, तो हथियारों की आयात में गिरावट हेतु भारत की धीमी और जटिल हथियारों की खरीद प्रक्रिया और इसके हथियारों की आपूर्तिकर्ता में विविधता लाने के प्रयासों सहित कई कारकों को जिम्मेदार ठहराया जा सकता है। जो कमी हम लोगों ने की है उसकी बात हो रही है। भारत से हथियार की आपूर्ति देखें तो रूस चीन के बाद इस अवधि के दौरान भारत म्यांमार का तीसरा सबसे बड़ा हथियार आपूर्तिकर्ता था, जो उसका आयात चौदह परसेंट हिस्सा था। हम लोगों ने भी हथियार बेचे हैं, किसे? पड़ोसी म्यांमार को। और 2018 से 22 में चीन ने पाकिस्तान को 77 परसेंट हथियारों की आपूर्ति की है, सबसे ज्यादा आप देखेंगे। और इस संगठन के बारे में बता देता हूं, स्टॉकहोम इंटरनेशनल पीस रिसर्च इंस्टीट्यूट यह एक स्वतंत्र अंतर्राष्ट्रीय संस्थान है जो आयुध हथियार नियंत्रण और निरस्त्रीकरण में अनुसंधान हेतु समर्पित है। इसकी स्थापना 1966 में स्टॉकहोम स्वीडन में हुई थी और यह नीति निर्माताओं, शोधकर्ताओं, मीडिया और इच्छुक जनता को खुले स्रोतों के आधार पर डेटा विश्लेषण और सिफारिशें प्रदान प्रदान करता है। तो मुझे लगता है इस रिपोर्ट के बारे में आपको समझ में आ गया, इस संगठन के बारे में समझ में आ गया। अगर इनसे क्वेश्चंस पूछा जाएगा तो आप लोग आसानी से इसका आंसर दे पाएंगे, ठीक है।